हाई फ्रेंड्स में यसस्वी और वेलकम बेक टू मैं चैनल अज के इस वीडियो में हम एपो लोग की डाइपर का रिव्यू करने वाले हैं और मैं आपको बताऊं कि कि मेरा एक्सपिरियंस मेमी की डाइपर की साथ क्या रहा है पिछले कुछ दिनों से मैं इसे यूज कर रह हूँ तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरी बेटी इशो है वो भी एक मत्सी हो चुकी है और अब तक मैंने बहुत सारे डाइपर्स यूज कर लिये है और उन सबके वीडियो भी आपको मेरी चैनल पे मिल चाहेंगे वैसे लिंक मैं आपको डिस्रिप् तब मैं उसे नैपीज पहना देती थी या कुछ लवर्स पहना देती थी उस तरीके से करती थी अब क्या है कि क्या है कि यूरिं की फ्रिक्वंसी बहुत भढ़ गई है तो अभी बार बार अगर मैं चेंज करूगी तो उसी भी गेला लगेगा और फिर वो पॉश्चन तो सबसे पहले बात करते हैं मीमी के डाइपर्स की तो यह जो डाइपर है उसका में नाइप में ही यूज करती हूँ क्योंकि यह बहुत ही लंबा चल जाता है अगर मैं अपने एक्सपरियंस की बात करो तो यह 8-10 घंटे बहुत ही सई से चल जाता है कोई भी लीकेज मुझे यहां पर फिल नहीं हुआ है तो सबसे पहले यह डाइपर किस तरीका है वो मैं आपको बताती हूँ तो यह हमें कुछ इस तरीके से मिल जाता है और यहां पर अभी यह जो साइज है वो मैंने मीडियम साइज यहां पर ली है अगर आपको साइज का आडिया नहीं आ रहा है तो मैं size में भी आपको बता दू कि यह medium size है, यहाँ पर मुझे 28 pieces मिले हुए है और अगर अपका बच्चा 6-11 kg की range में आ रहा है तो हमें उसे medium size पहनाना चलिए मेरी पेटी शो है उसे अभी medium size एगदम ही perfectly आ जाती है तो मैंने इस medium size में perfect किया है बट यहाँ पर आपको small, medium, L, XL सारे ही sizes available हो जाएगी आगे मैं आपको price भी बताती हूँ कि price क्या है वट सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी मतलब कौन सी अच्छी बाते मुझे लगी तो सबसे पहली बात कि यह सबसे लंबा चल जाता है मैं उसे रात को पैनाती हूँ और जब वो उठती है तब तक मुझे कोई भी leakage यहाँ पर फील नहीं हुआ है आठ से दस गंटा बहुत ही सई से चला जाता है दूसरा यहाँ पर हमें एक ऐसा indicator मिल जाता है जो yellow line है वो दीरे-दीरे green हो जाती है और जब वो green हो जाती है तो मैं पता चल जाता है कि अब यह diaper हो है उसे change कर देना है सबसे अच्छी बात कि अंदर का जो portion बनाया गया है वो भी थोड़ा सा soft है बच्चे को softness फील होगी और यहाँ पर यह मुझे उसे wetness बिलकुल भी feeling होगी और तो मुझे यह चीज है इसकी बहुत ही सही लगी वैसे मैं बहुत सारे डाइपर्स यूज कर चुकी हूँ तो मुझे एक सही बात लगी कि यहाँ पर यह अच्छे से दिया गया है कि बच्चे को पिलकुल भी उतना चुबे नहीं तो अब बात करते हैं कि ब्राइन क्या क्या बात करती है तो सबसे पहले तो यह जो डाइपर से हो प्रीमियम बेबी डाइपर पैंट से ऐसा बोला चाता है और सबसे अच्छी बात कि ब्रीदेबल है इसका जो material बनाया गया है वो ब्रीदेबल है और हमारे बच्चे को अच्छे से फिट हो जाता है यह सपुश्चर ही वेटनेस इंडिकेटर दिया है यह स्कीन फ्रेंडली है और अब मैं आपको इसकी प्राइस की बात बताओ तो यह मुझे 400 रुपिस में मिला है 400 रुपिस में हमें यहाँ पर 28 पीसिस मिल जाते है उसक कुछ रेशिच नहीं हुआ है या और कोई प्रॉब्लेम नहीं हुआ है तो इस तरीके से यह सही है बट यह डाइपर आप जब भी निकालते है तब मैं हमेशा ही उसे कोकोनेट ओल लगाती हूँ और थोड़ा सा खुला भी रखती हूँ वो पोर्शन को थोड़ा सा खुला यह तो यह अगर आप इस डाइपर के साथ जाना चाहे तो डेफिनेटली चाह सकते हैं मुझे बहुत ही सही लगा है मेरी और से बिग थमस अप है इस प्रॉडेक्ट को और यहां पर एक और बात बताना चाहती हूँ कि एक नॉन स्पॉंसर वीडियो है मेरा जो एक्स्पीर यूस्फूल रगा है तो प्लीज अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर कीजिए पैरंट्स के साथ शेयर कीजिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बाबाई